नमस्कार मेगनोलियसी के पार्ट फोर्थ पर अब हम डिसकस करने जा रहे हैं मेगनोलियसी के पार्ट फर्स्ट पार्ट सेकिंड और पार्ट थर्ड की हम चर्चा कर चुके हैं उसमें हमने पूरी मेगनोलियसी का वर्णन कर चुके हैं इसमें हम इसकी वर्गीकत इस्तती विविन ओथर के द्वारा इनको कहां रखा गया है वर्गीकत इस्तती पर विवेशना कर चुके हैं इसके रेंज ओफ वेश्टेट्व करेक्टर्स रेंज ओफ फ्लॉरल करेक्टर्स फ्लॉरल फार्मुला फ्लॉरल डाइग्राम जाती वर प्रवर्तियां इन सब पर हम डिसकस इन पिछली तीन पार्ट में कर चुके आज मेगनोलियसी फैमिली के अंतिम भाग अथार्थ पार्ट फॉर्थ में हम चर्चा करेंगे इसके आर्थिक महत्तु की और इसमें आने वाले एक महत्तुपूर्ण पादप के पुष्प के सबसे पहले हम देखने जा रहे हैं इस फैमिली में आने वाले जो सामान निपादप हैं उनकी जानकारी कॉमन प्लांट्स और फैमिली में दिखाई दे रहे हैं जो जेने रह इस फैमिली के अंदर शामिल हैं में लियूदेंट्रों सबसे पहले हम बात करते हैं में इस्पिशीज की में परजातियां में ग्रेंडी फ्लोरा में एकुमेनेटा इत्यादी है कुकुमबर ट्री है लार्जस्ट ट्री ओफ मेंगनोलियल्स इट्स ग्रीन फ्रूट्स रिजंबल से कुकुमबर वुड लाइट सॉफ्ट एंड डूरेबल की कर्ट्रस्टि धारन करेगा में जिसकी वह गुड़ भी काम आएगी और जो ओर्नामेंटल प्लांट भी है कि सबसे पहहले हैं इंग पोधों की जानकर प्राप्ट कर रहे हैं दूसरा हम देख रहे हैं मायकेलिया स्पिसिच की भी माइकेलिया च engag टरोरा उनुप ँख़ोंक्न लेאני अदर्न कहाँ प्लाइटों पर्फुमरी माइकेलिया ग्रेंडी फ्लोरा बड़ी चंपा और हिम चंपा ए स्मोल ट्री विद फ्रेंग्नेंट फ्लावर्स और भी स्पीशीज की बाद हम आर्थिक मात्रों पढ़ेंगे तीसरा हम जो महत्तपुन जेंदरा देखना है लिरियोडेंडरों इस्पीशीज जिसके भी जाते हैं लिरोडेंडरों ट्लीपफ्लोरा लास्ट ट्री विद हैंड्सम फ्लोवर वुड ऐस टिमबर जिसकी कास्ट भी उसमें काम नहीं तो तीन जेंदरा हमारे सामने हैं मैगनो लिया और माई के लिया उसके बाद हम देखने जा रहे हैं इस फेमिली का आर्थिक महत्त इसका जो आर्थिक महत्त है वो मेडिशनल प्लांट के रूप में है इससे रंजप डाई प्राप्त हो रही है इमार्थिक कश्ट प्राप्त हो रही है और पर्फ्यूम प्राप्त हो र देग रहे हैं चंपा का जो पोधा है माईकेलिया चंपा का जिसका वनस्पतिक नाम है इसे सामान्य भाषा में चंपा भी के थे इसकी जो पादक की जड़े हैं और जो छाल है वो रेचक जिसको अथार्थ परगेटिव दस्तावार ओशती की रूप में प्लुक्त की जाती है इस पोधे के पुष्पों का उप्योग कार्विनेटिव अथार्थ पाचक की रूप में तता क्रमी हर के तोर पर किया जाता है इसके अत्रिक्त पुष्पों का उप्योग गोनेरिया रूप की उपचार में भी किया जाता है और चंपा के जो बीज हैं इसकी बीजों से प् मेदिसनल उप्योग में दूसरा हम देखने जा रहे हैं रंजक के रूप में अथार्थ डाई के रूप में वही माईकेल अचंपा का जिसका के सामानी नाम चंपा है इसके पुश्पों से एक विशेश प्रकार का पीला रंग प्राप्त होता है वो भी इस फेमिली का आर्थिक महत्तु में शाली उसके बार हम देखने जा रहे हैं इमार्ती काष्ट फर्निचर में टिंबर एंड वुड की रूप में क्या उपियोगिता है फेमिली मैगनोलियसी की तो हम कुछ नाम यहाँ पर देख रहे हैं पांच नाम सबसे पहला वही नाम जो हम दो बार में लिया है माइकेलिया चमपा का जिसको सामानी बाशन में हम चमपा कहे रहे हैं इसकी इनके सदस्वें से इमार्ती लकडी अथारत इमार्ती काश्ट प्राप्त होती है वुड में काम मारी है दूसरा हम देख रहे हैं माइकेलिया नील गिरी का माइकेलिया की दूसरी स्पिशीज ये भी टिंबर या वुड में काम मारी है उसके बाद देख रहे हैं माइकेलिया की अगली स्पेशीज माइकेलिया एक्सल सा माइकेलिया एक्सल सा जो है इसकी काष्ट से वाध्धी अंत्र इंस्टुमेंट जो है बक्से, खिलोने, एम नावित्यादी बनाई जाते हैं इसकी बुर्च उसके बाद हम देख रहे हैं MEGANOLIA का बहूत important species MEGANOLIA GRANDIFLORAH इसकी जो गुड है untimber good है वो भी MARTIC Blood के रुप में उपयोग मिल ली जाती है मैं MEGANOLIA GRANDIFLORAH उसके बाद हम अग्ला नाम देख रहे हैं LIRIOTENDRON और LIRIOTENDRON की species LIRIOTENDRON TWILIPPY FLORA इस व्रक्ष की जो प्रजाती है काश्ट जो है वो सपेद या हलके पीले रंगी होती और ये बहुत लाइट होगी हलके पीले रंगी होगी हलकी और चिकनी होती जो विबिन्न कारियों के लिए उतक्रष्ट किस्मिकी माने जाती है इसको अच्छी फर्नीचर मना जता है लिरो डेंडरोन की कास्ट को फुड को लखडी को और इससे फर्नीचर वह केविनेट तैयार के जाते हैं इसकी फुड से लिरो डेंडरोन टिंपर फुड के रूप है ज्यादा उपयोग है इस फेमिली में आने वाले मेंबर्स के अंदर यह हमने उपयोग देखें के डाई इमारती कास्ट में अब हम देखने जा रहे हैं पर्फियूम के लिए इसके पुष्प से पर्फियूम बनाए जाएगा सोगन विद सेंटो के दूरे हां देख रहे हैं माई के लिए चंपा का पुष्प है वो भी पर्फियूम में मोज कर्फियूम बहुत लोगप्री है उपयोगी है तो यह पर्फियूम में बने देखा तुमय दो म्रिया ग्रेंटी फ्लोरा चंपा उसके बाद हम हम देखने जा रहे हैं और ना मेंटल प्लांट्स शोभाकारी पोदे सजावटी पोदे जो घरों में उद्यान में बगीचों में उगाई जाते हैं सजावटी पोधों की रूप में उनको हम देखने जा रहे हैं इसमें जो हमने बात की है कि जो फेमेली में जो पोधे आ रहे हैं वो खुप होंगे या वरक्ष होंगे खर्ब नहीं है इनके अंदर तो औरनामेंटल रूप में इनको ट्री को इनकी जाड़ियों को लगाते हैं तो माई के लिए चंपा का चंपा का अगे बड़े पुश्च पर नदर आएंगे मेगनोलिया की इस्पिशीज हम यह बहुत सारे देखने हैं जैसे मेगनोलिया फस्केटा इसको और्नामेंटल परपस से हुगाते हैं मेगनोलिया पुमिला यह उगाई जाएगा सुंदरता के लिए मेगनोलिया एलबा यह कोमन स्पिशीज है मेगनोलिया की जो गार्डन में उगाई जाती है और मोस्ट कोमन स्पिशीज जो हम देख रहे हैं मेगनोलिया की Magnolia grandiflora यह common species है यह भी garden में उगई जाती है Magnolia alba, Magnolia grandiflora यह दो common species है जो सजावती रूप में ornamentally बगीचों में उगई जाती है और आखिर यह हमें नाम देखा है च्छटे नमबर पर Liriodendron Tulipi flora जो एक बड़ा ब्रक्ष है और ये भी ornamental रूप से इसको लगाते हैं इस बेड़ को सुंदरता के लिए ornamental रूप से बगीचों के अंदर उध्यान के अंदर वहाँ पर इसका उगाते हैं तो यह हमने जो यहाँ पर छे नाम देखें हैं यह उपयोगी हैं किस रूप में यह उपयोगी है और नामेंटल प्लांट के रूप में जिनको हम सजावती रूप में उगाते हैं बगीचों के अंदर उध्यान के अंदर और बहुत सुंदर होते यहाँ पर इनके नदर अब हम बात करने जा रहे हैं अगले में फ्लॉरल डिस्कैप्शन अतार वर्णन की पुष्प वर्णन की जो हम प्रैक्टिकल के अंदर भी वर्णन करते हैं पूरी का इस फेमिली में दो महत्तपूर्ण प्लांट हैं मेंग्दोलिया और माई के लिए मेंग्दोलिया के जो स्पीशीज इंपोर्टेंट हमें याद अटनी है मेंग्दोलिया एलबा मेंग्दोलिया ग्रेंडी फ्लॉर्ण और माई के लिए की जो समाने वाशा में हम चंपा कहते हैं उसका प्लांट डिस्कैप्शन इसके हेवीट रूट इस्टेम लीफ इंफ प्रसेंस इन सब केलेक्स कोरोला एंडरोशयम डाइनोशयम फ्लावर फ्रूट कैसे यह वर्नन हम करने जा रहे हैं जब तक हमने नहीं पड़ा है और यह उपलब्द भी नहीं होता है कई पार लिटरशर पर रूपने हैं हमारी किताबों के अंतर इस दी हम इसका पूरा वर्न इस डार्क ग्रे बार्क इट इस कल्टिवेटेड फ्लावरिंग मेंली डूरी अप्रेल से अप्रेल टू जू इसमें जो फ्लारिंग ट्राइम है अप्रेल से जून होगा और एवर्बियंट्री है सुन्दर दिखता है और और और्नामेंटल रूप से उनको बगईचों में लगाते हैं केसी रूट है इसकी टेप रूट एंड ब्रास्ट मुस्लाकार जड़े और शाकित जड़ इनके अंदर पाई जाएगी है उसके बाद इसका जो तना है इस्टेम है वो है एरियल अथार्थ वाई भी है इरेक्ट उर्ध है ब्रांश्ट अथार्थ शाकित है कास पास्ती है वूडी और सोलिड अथार्थ ठोस है यह इस प्रकार का दला क्योंकि यह पेड़ है ट्री है इस प्रकार का दला है किस प्रकार की इंगी पत्तियां है बढ़ी आकशक पत्तियां है इंगी बत्तिया में लीफ इंघी के कैसी है रेमलख अथाथ शाकितbaby Alternate एकांत इन्हाल, ओवेट अंडाकार है या ओवेट लेंसियोलेड है, एंट्यर, पूर्ण, विथ एक्टूट, एपेक्स, कोरिसियस, अतार्ब चर्मिल है, मोटी पत्या आएं, इसले अपने काईद को पो पोरीषयस, चर्मिल, कोरिसियस, ग्लक्रस, रोमिल है, डार्ग ग्रीन और ही गहरे घरे कदर की है और स्दकोνे हैं और यू एक ले इन दूर जाय ख खिलरा तो यह इनियास टवन्यास चींद। इस सी अंनरे को सकतरे को गईतब कि हूए और सब्सक्राश्ण में कि ना रही है चलुट्ए of axillary flowers यो एकल पुश्प हैं उनका एक गुच्छा cluster समय आपे निजरा आठ है पुश्प पुश्प कैसे हैं सहपत्री ब्रेक्टियेट पेडिसिलेट अथार्थ सेवरंते हैं पेडिकल शोट छोटा है इब्रेक्टियोलीट सहपत्रे का है नहीं है अब इनकी कुछ प्रजातियों में पेडियंत की रूप में होगा पुछ में ये बाहिदल और दल में भी विवक्त हो सकता है सबसे पहले में बात करहें यूजली नाइन टेपल्स समयने तया नो संक्या है पर्दनों की और वो तीन चक्र में थ्री हुर्लोड द्री एजिए 3 प्लस 3 प्लस 3 होंगी यह इसे बाइस हैं तो किस प्रकार की अवस्ता होगी होंगी 3 प्लस 3 प्लस 3 पेरिए अब केलेक्स और कोरॉला इक तो क्या होगा केलक्स भाहे दलपुञत की बात कर रहें पहले है, संख्या gibi-3 3, 3 मुक्त है, free, grace, while weight, विन्यास सेन का while weight है उसके बात हम बात करते है, दलपुञत की, एंकी संख्या है 6, in two dollars of three each, तीन plus थी लिखेंगे यह भी free है, मुक्त है, those of the outer Gu speaker's, वालवेट वेरेज दोज अप्द इनर गुलस नेरो एंड ट्रिस्टेट वो ट्रिस्टेट होंगे पेल येलो कलर के हैं फ्रेग्मेंट और इन्फियर है सुगद्धित हैं कुश्बुदा रहे हैं तो अगर ये केलेक्स और कोरॉला में है तो अपने बात करिए हैं तीन है और सब्सक्राइब ुसके बात कर रहे हैं और इनकी संख्याम चित्र में देख रहें अनन्ते असंख्या इंडिपिनेट प्रथक हैं पॉली एंड्रस सरपीलाकार विन्यसिते इस्पैरली अरेंज डिस्टिंग्विश्ट इन्टू फिलामेंट कनेक्टिव एन्थरलोग इन्वे विन्यते पुतन्तु में कनेक्टिव में पराकोष्प द्वी कोष्टी हैं अथा डाइथिकस, बेसिफिक्स जें डिसेंस, लोगिचूडली इनका पूगा डिसेंस होगा और एक्स्टोज अथार बहीर बुखी है इस चित्र में भी हम देख रहे हैं बहुत सारे पुंके सरें इस्पारली अरेंज हम यहाँ पर वो नहतर आ रहे हैं अब हम देखने जा रहे हैं इस चित्र रहे हैं and elongated thalamus वो हमने पेले बात किए इस तरह के लंबे टोरस पे एक थेलेमस पे जमें होंगे इस पाइरली अरेजन्ट होंगे कारपस भी जान इस कारपल विदेश स्लवन ओवरी उसके बाद करवड़ स्टाइल इस प्रकार के होगी करवड़ स्टाइल एंड बीक्ड एंड सिंपल इस प्रकार का जाया पाई जाएगा उसके बाद फल किस प्रकार के हैं वो भी चित्र में दिखाए जरे हैं हिटेरियो फोलिकस फोलिकोलों का पुंज एक समू है डार्क कलरड विद वाइट स्पिक्स उसके बाद जो बीज है इनके पाई के लिए चबबा का में जो फल में जो बीज बनेंगे वो बड़े हैं लाच एंडोस्परमिक हैं और एंडोस्परमकोपियस एंब्रूविस्माद सुख्ष में ब्रून इनके अंदर होगा प्रकेन नहीं कोई परागन होगा ब्रंको द्वारा कैंजरोल्विस्यंट नमें पाई जाएगा क्योंकि जो पुष्प वो बड़े हैं आकर्शक हैं और वो कीटों को आकरशित करते हैं तो उस प्रकार से परागन होगा कीट परागन होगा यह बर्णन हमने देखा माई के लिया चंपा का क्योंकि किसी भी एक फ्लावर का हमें देखना था यह पॉटेट है और यह लिटरिजर हमें मिलता नहीं है इसलिए हमने पूरा प्लांट डिस्क्रेप्शन लिया है माई के लिए चंपा का यह पुश्पसुत्र है उसमें द्विलिंगी है एक्टिवनोमोर्फिक होंगे और इनकी जो संक्याय परिदलों की वो तीन प्लस तीन प्लस तीन की रूप में होंगे असंग की अंडप हैं खुलेवे होंगे और उर्द व बाठ के अंदर बाठ कर हमने बहुत महत्यपुन बिंदों पर डिसकस किया एसा और ये एक बहुत महत्पुन पीमेली एक पुले जो प्रिमिटी फेमेली ए और परिक्षा पूछिक के इग इसकी विकासिये प्रवर्तियां इसके किसी फ्लावर का फ्लॉरल डाइग्राम फ् बाल लवाद